Sansani of India.
पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला की हत्या का मास्टरमाइंड शार्प शूटर्स प्रियव्रत उर्फ फौजी को एक से ज्यादा कई गर्लफ्रेंड रखना भारी पड़ गया। गर्लफ्रेंड की निशानदेही पर शार्प शूटर्स प्रियव्रत उर्फ फौजी सहित 3 शार्प शूटर दिल्ली पुलिस के हत्थे चढ़ गए। गिरफ्तार शूटरों की पहचान हत्या का मास्टरमाइंड सोनीपत निवासी 26 वर्षीय प्रियव्रत उर्फ फौजी, झज्जर निवासी 24 वर्षीय कशिश उर्फ कुलदीप और भटिंडा पंजाब निवासी 29 वर्षीय Keshav Kumar के रूप में हुई है। तीनों आरोपी गुजरात के मुंद्रा पोर्ट के नजदीक एक किराए के मकान में छिपे हुए थे। इनके पास से 8 ग्रेनेड, 9 इलेक्ट्रिक डिटोनेटर, 3 पिस्तौल, 50 गोलियां और एक असॉल्ट राइफल बरामद किए गए। पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या के मामले में एक के बाद एक कई खुलासे हो रहे हैं। पंजाब के अलावा दिल्ली और महाराष्ट्र की पुलिस भी शूटर्स को गिरफ्तार करने के लिए जोर लगा रही थी, लेकिन कामयाबी दिल्ली पुलिस के Pramod Kumar Kushwaha DCP special cell की सुपरविजन व ललित मोहन नेगी और हृदय भूषण ACP के नेतृत्व में इंस्पेक्टर सुनील राजेन, रविंदर जोशी, विनय पल और अरविंद की टीम को मिली। स्पेशल सेल की टीम शार्प शूटर्स तक कैसे पहुंची अपने आप में रोचक है। बताया जा रहा है कि gangstar Lawrence Bishnoi और गैंगस्टर गोल्डी बरार गैंग में कोई बदमाश गर्लफ्रेंड नहीं रखता है। गैंग में शूटर प्रियव्रत उर्फ फौजी ही गर्लफ्रेंड रखता था। प्रियव्रत उर्फ फौजी की एक नहीं 4-4 गर्लफ्रेंड थी। यही गलती शूटर प्रियव्रत उर्फ फौजी को भारी पड़ गई। शूटर प्रियव्रत उर्फ फौजी की चौथी गर्लफ्रेंड को तीसरी गर्लफ्रेंड के बारे में पता लग गया था। चौथी गर्लफ्रेंड को लगता था कि वो प्रियव्रत की अकेली गर्लफ्रेंड है। इसके बाद वो प्रियव्रत से नाराज हो गई और वो किसी जानकार के जरिए दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल तक पहुंच गई थी। चौथी गर्लफ्रेंड ने पुलिस को पूरी जानकारी दे दी थी। पुलिस तीसरी गर्लफ्रेंड के मोबाइल सर्विलांस के जरिए दिनांक 19 जून की सुबह 6 बजे शूटर प्रियव्रत उर्फ फौजी तक खारी मीठी रोड, ग्राम बरोई, मुंद्रा, जिला कच्छ, गुजरात पहुंच गई थी और शूटर प्रियव्रत उर्फ फौजी के जरिए ही पुलिस ने सिद्धू हत्याकांड का खुलासा कर दिया। पंजाबी सिंगर सिद्धू की हत्या करने के बाद आरोपी जल्दी जल्दी अपनी छिपने की जगह बदल रहे थे। ये हर 2 दिन में अपनी जगह बदल लेते थे। कनाडा में बैठा गैंगस्टर गोल्डी बराड़ और जेल में बंद gangstar Lawrence Bishnoi हर हाल में सिद्धू को मारना चाहते थे। दोनों गैंगस्टर चाहते थे कि मूसेवाला की मौत की चर्चा हर तरफ हो। स्पेशल सेल DCP HGS Dhaliwal ने बताया कि सिद्धू मूसेवाला की हत्या में 2 मॉड्यूल शामिल थे। पहला मॉड्यूल बोलेरो गाड़ी में था जिसका नेतृत्व प्रियव्रत फौजी कर रहा था। गाड़ी में ड्राइवर और मनप्रीत के अलावा अंकित सिरसा और दीपक मुंडे इनके साथ थे। दूसरा मॉड्यूल कोरोला गाड़ी में सवार था जिसमें मनप्रीत मन्नू ड्राइवर के करीब बैठा था। वारदात वाले दिन gangstar Goldy Brar से दोनों संपर्क में थे।
शूटर साजिश की प्लानिंग कर ही रहे थे कि संदीप केकड़ा ने 29 मई को सिद्धू के बिना सिक्योरिटी घर से निकलने की खबर दे दी। उस समय सिद्धू के साथ 2 मित्र थे, लेकिन कोई सिक्योरिटी नहीं थी। शूटरों ने सिद्धू की गाड़ी का पीछा किया। आगे बढ़ने पर कोरोला ने सिद्धू की गाड़ी को ओवरटेक किया और फिर मनप्रीत मन्नू ने AK-47 से उन पर गोलियां चलाईं। ये गोलियां सिद्धू को लगीं। इसके बाद कोरोला में सवार दोनों लोग उतरे। तब तक पीछे से आती बोलेरो उनके नजदीक आ गई थी। बोलेरो से भी चारों शूटर उतरे और 6 लोगों ने सिद्धू की गाड़ी पर हमला किया। सिद्धू मूसेवाला की हत्या करने के बाद प्रियव्रत ने कनाडा में गोल्डी बरार को फोन कर बताया था कि सिद्धू का काम तमाम कर दिया है, यानी सिद्धू मूसेवाला की हत्या कर दी है। वारदात को अंजाम देकर ये लोग दोनों गाड़ियों में वहां से निकल गए। वहां से जाने के बाद बोलेरो में सवार लोगों ने कुछ किलोमीटर आगे जाकर बोलेरो छोड़ दिया। उन्हें केशव ने वहां से लेकर फतेहपुर तक पहुंचाया। ये लोग कुछ दिन तक फतेहपुर में कुछ दिन तक रुके थे। घटना वाले दिन कशिश और प्रियव्रत फतेहगढ़ के एक पेट्रोल पंप के सीसीटीवी फुटेज में एक साथ दिखे थे। गिरफ्तार पहला शार्प शूटर व सिद्धू मूसेवाला की हत्या का मास्टरमाइंड गढ़ी सिसाना, सोनीपत, हरियाणा का निवासी प्रियव्रत उर्फ फौजी पुत्र जय भगवान हरियाणा का गैंगस्टर है। 26 साल के प्रियव्रत पर मूसेवाला की हत्या से पहले भी मर्डर के 2 मामले चल रहे थे। सोनीपत में ही हुई एक हत्या के मामले में फौजी को 2015 में गिरफ्तार किया गया था। पुलिस को 2021 में हुए एक मर्डर के मामले में उसकी तलाश थी। दूसरे शूटर का नाम कशिश उर्फ कुलदीप पुत्र दिनेश है। 24 साल का कुलदीप हरियाणा के झज्जर जिले के सज्यान पाना गांव के वार्ड नंबर 11 का रहने वाला है। हरियाणा के झज्जर में 2021 में हुई एक हत्या के मामले में उनकी तलाश थी। यह बोलेरो का ड्राइवर और शूटर भी है। तीसरा आरोपी 29 साल का Keshav Kumar पुत्र लालचंद, मकान नंबर 11385, गली नंबर 1, आवा बस्ती, भटिंडा, पंजाब का रहने वाला है। इसने शूटरों के साथ कई बार सिद्धू मूसेवाला के घर की रेकी की। हत्या की घटना से पहले कार में शूटरों को लेकर मानसा तक गया था। हत्या के बाद भी वो शूटरों को कार में बैठाकर वहां से ले गया था। इससे पहले इसको 2020 में बठिंडा, पंजाब के एक हत्या मामले में गिरफ्तार किया गया था। इसका पंजाब में रंगदारी के अन्य मामलों में शामिल होने का संदेह है। आरोपियों को दिल्ली की अदालत में पेश किया गया, जहां से तीनों को 4 जुलाई तक पुलिस कस्टडी में भेज दिया गया है। दिल्ली पुलिस के मुताबिक gangster Lawrence Bishnoi, gangster Goldy Brar, gangster Kala Jathedi और गैंगस्टर गोगी गैंग का गठजोड़ कई राज्यों के लिए चुनौती बन गया था। गैंग लगातार वारदात को अंजाम दे रहा था। इसे देखते हुए वर्ष 2021 में स्पेशल सेल ने लॉरेंस बिश्नोई और काला जठेड़ी गैंग के खिलाफ मकोका का मामला दर्ज किया था। इस मामले की जांच के बाद पुलिस अब तक लॉरेंस बिश्नोई, राजकुमार उर्फ राजू, संपत नेहरा, रविंदर सिंह, जगदीप उर्फ जग्गू, प्रियव्रत उर्फ काला, राहुल उर्फ सांगा, नरेश सेठी, अनिल लीला, अक्षय, सचिन उर्फ भांजा, संदीप उर्फ काला जठेड़ी, वीरेंद्र प्रताप उर्फ ताला राणा, ओम प्रकाश उर्फ काला, दीपक उर्फ टीनू और बिंटू उर्फ मिंटू को गिरफ्तार कर चुकी है। Sansani of India network.
कड़ी नजर, खरी खबर और सच दिखाने की हिम्मत। सच दिखाते हैं हम। sansani of india हिंदी साप्ताहिक न्यूज़पेपर हर रविवार आपके द्वार, जो आप तक पहुंचाता है क्राइम से जुड़ी सभी खबरें सिर्फ 5 रुपए में। कहीं डर तो कहीं दर्द, कहीं आत्महत्या तो कहीं हत्या, कहीं साजिश तो कहीं रंजिश। हर जुर्म का करेंगे पर्दाफाश। देखें हर रोज रात 10:30 बजे sansani of india. राष्ट्रीय राजधानी नई दिल्ली से प्रकाशित हिंदी दैनिक समाचार पत्र विजय न्यूज हर रोज आपको कराता है देश विदेश, खेल, कारोबार और आपके आसपास की घटनाओं से रूबरू मात्र 2 रुपए में। विजय न्यूज की खबरें हिंदी में पढ़िए कहीं भी कभी भी। बस लॉग इन करें www.vijaynews.in।